वेलकम दोस्तों, फ्यूचर जोन कोचिंग सेंटर के आप ऑनलाइन और ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, मैं प्रतिदिन आप लोगों को current affair की एक वीडियो दे रहा हूं और current affair की वो क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं जो इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम में आने वाले हैं, और उन क्वेश्चंस को मैं उनके साथ static gk जोड़ के भी पढ़ा रहा हूँ। हाँ, हम लोगों के पास संसाधन की कमी है, डिजिटल बोर्ड नहीं है, लेकिन कंटेंट हम लोगों का हर कोचिंग सेंटर से अच्छा है। तो सभी बच्चे इस कंटेंट को देखें, ना कि आप संसाधनों को देखें। कंटेंट से काम होगा, ना कि संसाधनों से काम होगा। डिजिटल बोर्ड नहीं है मेरे पास, लेकिन कंटेंट मुझसे अच्छा किसी का नहीं होगा। जो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ वो एग्जाम में आने वाला कंटेंट है, तो ध्यानपूर्वक तरीके से पढ़िए। और जनरली कहा यह जाता है कि भैया अगर आपको लग रहा है कि मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ तो स्पीड आप लोग तेज करके पढ़ लीजिए, यूट्यूब पे आप स्पीड बढ़ा लीजिए, लेकिन मैं कहता हूँ नहीं, धीरे धीरे आधे घंटे की वीडियो है, ध्यानपूर्वक तरीके से समझिए और समझिए, नोट करिए, लिखिए उन क्वेश्चंस को, एक अपनी, आ, अपनी एक वीडियो का अपनी एक कॉपी क्रिएट कर लीजिए, ठीक है। तो क्योंकि जब हम लोग एग्ज़ाम देने जाएंगे तो हमारे साथ वीडियो नहीं होगी, उस टाइम हमारे पास कॉपी होगी जिसका हम एक दिन के अंदर अंदर रिवीजन कर सकेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आप सब लोग तैयार हो जाइए आज के लिए। नए क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन, टॉप क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ने हैं, ध्यानपूर्वक तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आया, कहता है शांति एवं विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? कहता है शांति एवं विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ मेरे लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है प्रतिवर्ष विश्व विज्ञान सब शांति एवं विकास के लिए। इम्पोर्टेंट है इसकी समझ, क्यों मनाया जाता है, किस कारण मनाया जाता है, ठीक है। एक्चुअली में क्या है, विज्ञान बच्चा, विज्ञान का हमारे समाज की प्रगति में सबसे बड़ा, विज्ञान समाज की प्रगति में सबसे बड़ा घटक होता है। तो विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए ही शांति और विकास के लिए विज्ञान, विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है, इस सवाल का आंसर आता है दस दस नवंबर। दस नवंबर को मनाया जाता है, ठीक। अब दस नवंबर को तो विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष। अब यहाँ हम लोग चर्चा करेंगे इसको किसके द्वारा मनाया जाता है, एक किसके द्वारा इसको प्रारंभ किया गया। तो आप सब लोग जानते होंगे, एक यूनेस्को नाम सुना होगा, सुना होगा ना, क्या नाम? यूनेस्को।
यूनेस्को नाम सुना है? यूनेस्को द्वारा इसको 2001 में प्रारंभ किया गया था। कब प्रारंभ किया गया था? 2001 में यूनेस्को द्वारा इसको प्रारंभ किया गया था। अब सवाल आता है भैया ये यूनेस्को क्या है? यूनेस्को अंतर्राष्ट्रीय एक संगठन है। कैसा संगठन है? अंतर्राष्ट्रीय एक संगठन है। और ये क्या करता है? संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है ये, ठीक। इसकी स्थापना किसकी, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? यूनेस्को की जो स्थापना हुई थी 1945 में हुई थी। कब हुई थी? 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई थी, ठीक। और इसका मुख्यालय जो है पेरिस में है। इसका मुख्यालय कहाँ है बच्चे लोग? पेरिस में है यूनेस्को का। तो ये एक सवाल मैंने आप लोगों को पढ़ाया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लेके जाएंगे हम लोग। यस डियर, विश्व गुणवत्ता दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सवाल आया, विश्व गुणवत्ता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व गुणवत्ता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो आपकी स्क्रीन पर विश्व गुणवत्ता दिवस कब मनाया जाता है? नवंबर के दूसरे गुरुवार को। और इस साल कब पड़ा है नवंबर का दूसरा गुरुवार? दस तारीख को। कब पड़ा है? दस तारीख को पड़ा है। तो इसलिए दस नवंबर में पड़ा है। तो इसलिए कब मनाया जाता है? नवंबर माह के दूसरे गुरुवार को। इसको मनाने का उद्देश्य क्या है? एक्चुअली में आप अगर जाएंगे मार्केट में तो उच्च गुणवत्ता वाली वस्तुएं नहीं प्राप्त होती। तो आप लोगों को जागरूकता प्रदान करने के लिए विश्व गुणवत्ता दिवस हर साल मनाया जाता है। तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर डियर। यस, कहता है सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन इंदौर में। इंदौर को तो आप जानते होंगे, इंदौर कहाँ है? एमपी में। इंदौर कहाँ है बच्चा लोग? एमपी में। इंदौर है मध्य प्रदेश में। और ये चर्चा में क्यों है? ये चर्चा में इसलिए है जब से विश्व स्वच्छता सॉरी राष्ट्रीय स्वच्छता सर्वेक्षण अभियान शुरू हुआ है तब से इंदौर नंबर वन पर जाता है। तब से इंदौर क्या है? नंबर वन पर है। तब से इसकी जो है क्रेडिबिलिटी डाउन नहीं हुई, तब से पहले स्थान पर चल रहा है इंदौर, ठीक। एक तो इसलिए फेमस है। दूसरा, जो 2023 में प्रवासी सम्मेलन मनाया जाएगा वो कहाँ मनाया जाएगा? इंदौर में मनाया जाएगा। क्लियर होगी बात? तो ये सम्मेलन जो है कब से शुरू हुए, इन सम्मेलन की शुरुआत कब से होती है? पहली तो बात, ये किस तिथि से मनाया जाता है? तो तिथि को, किस तिथि को मनाया जाता है? प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? 9 जनवरी को मनाया जाता है। 9 जनवरी को प्रवासी दिवस मनाया जाता है। अब 9 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? 9 जनवरी को मनाने के पीछे क्या उद्देश्य है? 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है कि 9 जनवरी 1915 में, कब? 9 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। कब लौटे थे भाई लोगों? 9 जनवरी 1915 में। कौन? एम जी गांधी, महात्मा गांधी। महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसलिए 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? आपका प्रवासी दिवस मनाया जाता है। ठीक, इसकी शुरुआत कब हुई? के पूछता है कि बताइए प्रवासी दिवस की शुरुआत कब हुई? तो प्रवासी दिवस की शुरुआत 2003 में हुई थी। प्रवासी दिवस मनाने की प्रक्रिया या शुरुआत कब हुई थी? 2003 से शुरू हुई थी। ठीक है, अब यहां युवा प्रवासी भारतीय दिवस जो विशिष्ट स्थिति है, इसमें किस युवा को विशिष्ट अतिथि का दर्जा दिया गया? क्या? विशिष्ट अतिथि। एक होता है मुख्य अतिथि, एक होता है विशिष्ट अतिथि। तो मैं किसकी बात कर रहा हूं? विशिष्ट अतिथि की बात कर रहा हूं। तो विशिष्ट अतिथि जो थे, विशिष्ट अतिथि जो थे वो कौन बनाए गए? तो वो ऑस्ट्रेलिया की संसद सदस्य हैं जोनेटो। ऑस्ट्रेलिया के संसद सदस्य हैं जोनेटो, उनको बनाया गया। अब दूसरा जो बिंदु आता है वो आता है भैया मुख्य अतिथि। मुख्य अतिथि, मुख्य अतिथि किसे बनाया गया? मुख्य अतिथि किसको बनाया गया? अगला सवाल यह आया कि मुख्य अतिथि कौन रहेगा इस सत्रहवें प्रवासी दिवस पर? सत्रहवें प्रवासी दिवस पर मुख्य अतिथि कौन रहेगा? यह क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा। तो यहां एक राष्ट्र है गुयाना। कौन सा राष्ट्र है? गुयाना। गुयाना के राष्ट्रपति रहेंगे। कौन रहेंगे? गुयाना के राष्ट्रपति रहेंगे मुख्य अतिथि। अब गुयाना के राष्ट्रपति कौन है? मोहम्मद इरफान। कौन है? मोहम्मद इरफान को मुख्य अतिथि बनाया गया। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। इसमें जो है एक चीज छोटी रह गई बेटे, ये जो आयोजन होगा 8 जनवरी से 10 जनवरी तक 2023 तक होगा। 8 जनवरी से कितने जनवरी तक? 8 से 10 जनवरी 2023 तक इसका आंसर होगा। तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लेकर आता हूं। यस डियर स्टूडेंट, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना किस वर्ष? सीआरपीएफ, सीआरपीएफ की स्थापना किस वर्ष हुई? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना कब हुई? सवाल आपकी स्क्रीन पर आया। कहता है सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई? तो यहां इस सवाल का आंसर होता है उन्नीस सौ उनतालीस। कौन सा होता है? उन्नीस सौ उनतालीस। बस इसमें तो ज्यादा कोई विशेष बात बताने वाली है नहीं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, अगला सवाल, यस, कौन सी, कौन सी भारतीय फर्म मंगोलिया की ग्रीनफील्ड रिफाइनरी का निर्माण करेगी? मंगोलिया की ग्रीनफील्ड रिफाइनरी का निर्माण करेगी कौन सी भारतीय फर्म है? मंगोलिया एक देश है जो चीन से ऊपर पड़ता है, जहां का चंगेज खान होता था। चंगेज खान ने भारत पर आक्रमण किया था, वहां मंगोलिया एक देश है। तो मंगोलिया की, मंगोलिया में एक तेल ग्रीनफील्ड तेल रिफाइनरी का स्थापना करनी है, तो कौन उसकी स्थापना करेगा? तो उसकी स्थापना करने जा रही है मेगा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। लेकिन यहाँ सवाल मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस देश में भारत की कोई कंपनी अपना प्रोजेक्ट स्थापित कर रही है तो उसके विषय में हमको थोड़ा जानकारी होनी चाहिए। मंगोलिया मैंने बताया कि चीन से थोड़ा सा लगा हुआ देश है और चंगेज खां मंगोलिया का ही था जिसने भारत पर कई सारे आक्रमण किए थे और जिसको भगवान का जल्लाद के नाम से भी जाना जाता। चंगेज खां को किसके नाम से भी जाना जाता? भगवान का जल्लाद के नाम से भी जाना जाता था। ये जो है इसकी राजधानी आपको पता होनी चाहिए। क्या पता होनी चाहिए? राजधानी। तो इसकी राजधानी उलान बटोर, उलान बटोर इसकी राजधानी है। क्लियर होगी बात बेटे? नेक्स्ट वन, अगला सवाल। यस, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी योजना की शुरुआत की है? लखपति दीदी, लखपति दीदी का मतलब क्या होता है भाई साहब? कि जो महिलाएं हैं उनको लखपति बनाने की योजना प्रारंभ की है, लखपति बनाने की योजना शुरू की है। तो कह रहा है किस राज्य सरकार द्वारा ऐसा काम किया गया है, किस राज्य द्वारा ऐसा शुरू करा जा रहा है। तो इस सवाल का जो आंसर आता है वो आता है भैया उत्तराखंड। कौन सा आता है? उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य ने लगभग 1.25 लाख महिलाओं को, कितने? लगभग सवा लाख महिलाओं को क्या बनाने की कोशिश की है कि उनको लखपति महिलाएं बना दी जाएगी। उनको उनके बिजनेस सेटअप करने के लिए तकनीकी ज्ञान, प्रशिक्षण, उत्पादों के वितरण की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये उत्तराखंड आया। अब उत्तराखंड की राजधानी क्या है, कोई बच्चा बताएगा? उत्तराखंड की राजधानी कौन सी है? देहरादून। अब आपसे सवाल ये है, देहरादून है, ओके ठीक है। तो ये देहरादून की स्पेलिंग गलत हो रही थी, बच्चे कह रहे हैं कि देहरादून की देह मत है पता डंडा हटा दो, चलो हटा दिया भैया। अब सवाल ये आता है कि बताइए देहरादून तो राजधानी है और इसका विधानसभा कार्यालय भी कहाँ है, विधानसभा भी कहाँ है? देहरादून में। लेकिन इसको यहाँ से कहीं ट्रांसफर करा जा रहा है दूसरी जगह, तो उस दूसरे स्थान का नाम बताओ कि जहां उत्तराखंड के विधानसभा कार्यालय को स्थापित किया। सब बच्चे कमेंट करके बताएंगे क्लास में, उसमें जब आपके पास वीडियो पहुंच जाएगी तो उसमें जो है आपको क्या करके बताना है, कमेंट करके बताना है, आ, दूसरी राजधानी कहाँ स्थापित की जा रही है। नेक्स्ट वन सवाल आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में हाल ही में केंद्र सरकार ने जब उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए किस समिति की स्थापना की है? हेलो, ध्यान देंगे, एक कहता है केंद्र सरकार ने उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए किस समिति की स्थापना की है? डियर, डियर स्टूडेंट, एक शब्द सुना होगा आप लोगों ने, यूजीसी। क्या शब्द सुना होगा? यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, university grant commission. University grant commission ने क्या किया, एक ऐसी समिति का गठन कर दिया जो, जो कॉपियों के मूल्यांकन या कॉलेजों के मूल्यांकन और उनकी मान्यता को मजबूत करने के लिए अपनी सिफारिश प्रस्तुत करेगी। तो उसके लिए एक समिति गठित कर दी और उस समिति की स्थापना किसके अध्यक्षता में हुई, तो ये उस समिति का नाम क्या रख दिया गया, तो उस समिति का नाम रख दिया गया राधा कृष्णन समिति। क्या नाम रखा गया? राधा कृष्णन समिति। कौन रख दिया गया बच्चा? राधा कृष्णन समिति रख दिया गया। अब ये जो राधा कृष्णन कृष्णन समिति है, ये रिपोर्ट देगी कि किन क्या क्या हम लोगों को बदलाव करने चाहिए। ठीक है, अब सवाल आते हैं कुछ इससे रिलेटेड static gk के। यूजीसी की स्थापना कब हुई? यूजीसी की स्थापना कब हुई? तो यूजीसी की स्थापना हुई 1956 में। यूजीसी की स्थापना कब हुई बच्चों? 1956 में हुई। दूसरा सवाल आता है कि यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष है जगदीश कुमार। अध्यक्ष, अध्यक्ष कौन है भाई? जगदीश कुमार। अब यह आता है कि यूजीसी में सदस्य कितने होते हैं, यूजीसी में सदस्यों की संख्या क्या होती है, किस प्रकार की सदस्य संख्या होती है यूजीसी में। तो इस सवाल का जवाब आएगा क्या कि एक तो होता है अध्यक्ष, क्या होता है बेटे? एक अध्यक्ष, एक होता है उपाध्यक्ष। क्या बताया? एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है। क्लियर होगी बात बेटे? तो यहां हमसे पूछा कि कितने सदस्य होते हैं, तो मैंने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में बता दी। तो यहां उसके बाद में आता है 10 होते सदस्य, 10 होते सदस्य, और अध्यक्ष कौन है भैया? जगदीश कुमार है, जगदीश कुमार है। तो यूजीसी की स्थापना 1956 में हुई और इसका मुख्यालय की अगर बात करें वो है दिल्ली में। कहाँ है बेटे? नई दिल्ली। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बनेंगे? फिक्की कहता फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बनेंगे? FICCI F I double C I, FICCI के अध्यक्ष, अध्यक्ष कौन बनेंगे? तो अध्यक्ष कौन बनेंगे? ये तो है शुभकांत पांडे। कौन है? शुभकांत पांडे। शुभकांत पांडे इसके अध्यक्ष, पांडा सॉरी पांडे की जगह पांडा, शुभकांत पांडा इसका क्या बनेगा? अध्यक्ष बनेगा। इसका कार्य क्या होता है फिक्की का? फिक्की का कार्य क्या होता है? इस फिक्की का कार्य होता है आर्थिक अनुसंधान करना। क्या करना बच्चों? आर्थिक अनुसंधान। आर्थिक अनुसंधान करके क्या करता है? पेपर छापता है, जिनके आधार पर सरकार भी कई सारी नीतियों को बनाता है। जिनके आधार पर क्या करता है? कई सारी नीतियों को भारत सरकार भी बनाती है। इसका काम क्या है? आर्थिक अनुसंधान करना, ठीक है, फिक्की का। अब ये फिक्की की स्थापना कब हुई थी? फिक्की की स्थापना हुई थी 1935 में, 1935 में, सॉरी 27 में, 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। अच्छा, इसकी स्थापना करी किसने थी भाई लोगों? इसकी स्थापना करी थी जीडी बिड़ला। नाम सुना है? कहां सुना है? जीडी बिड़ला का नाम कहां सुना है आप लोगों ने? फाइल में। जीडी बिड़ला का नाम कहां सुना है? आप अगर देखें, एक पूना पैक्ट हुआ था। कौन सा पैक्ट हुआ था? पूना पैक्ट। पूना पैक्ट किस किस के मध्य हुआ था? पूना पैक्ट हुआ था डॉक्टर अंबेडकर और गांधी जी के मध्य। डॉक्टर अंबेडकर और किसके मध्य हुआ था? गांधी जी के मध्य हुआ था पूना पैक्ट। यहां तब तक एक संघ स्थापित कर दिया था डॉक्टर अंबेडकर ने, उसका नाम था हरिजन सेवक संघ। कौन सा? हरिजन सेवक संघ। इस हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष होते थे कौन? जीडी बिड़ला। तो यहां आप लोगों ने नाम सुना होगा, जीडी बिड़ला इस हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष होते हैं। दूसरा एक नाम तो आपने सुना होगा, बिड़ला भवन। कौन सा? बिड़ला भवन। ये बिड़ला भवन कहां है? दिल्ली में। यहां ही महात्मा गांधी जी की हत्या की गई थी। यहीं पर महात्मा गांधी जी की क्या कर दी गई थी? हत्या कर दी गई थी। कब करी थी? 30 जनवरी 1948 में। 30 जनवरी 1948 में यहीं पर हत्या कर दी थी। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, यस, किस प्रसिद्ध फुटबॉलर ने खेल से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो यह है जेआर्ड पिक, ए आंसर आता है, और ये स्पेन का खिलाड़ी है। कोई ज्यादा विशेष इसमें बात मेरे पास बताने के लिए नहीं है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन किस मंत्रालय के अधीन आता है? सवाल आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। डियर, अगर आपको लगे कि मैं स्लो थोड़ा पढ़ा रहा हूं तो आप अपने यूट्यूब की स्पीड बढ़ाकर जल्दी जल्दी चीज़ें देख सकते हैं, लेकिन मैं तो ये कहूँगा आपके पास कॉपी बननी चाहिए हर क्वेश्चंस की, आ, हर क्वेश्चन की कॉपी में नोट होना चाहिए, ताकि आप जब एग्जाम आपका आए तो एक दिन के अंदर अंदर पूरी current affair को क्या कर सके, आप रिवाइज कर सकें। ठीक, आप वीडियो देखने का समय आपके पास उस समय नहीं होगा, आज समय आप लोगों के पास, तो आज तो क्या करिए, आप इन सारी चीज़ों को आप क्या कर लीजिए, रिवाइज कॉपी में नोट कर लीजिए और अपने आप से इनको करिए। सवाल आता है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन किस मंत्रालय के अधीन आता है, तो इस सवाल का आंसर आता है यह है डीआरडीओ। क्या है? DRDO, defence research development organisation. DRDO की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठावन में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। इसका मुख्यालय कहाँ है बच्चों? दिल्ली में। और ये किस मंत्रालय के अधीन आता है? रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। किसके मंत्रालय के अधीन आता है? रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। अब इसके अध्यक्ष कौन है? अब वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं सतीश रेड्डी। कौन है? किसके? डीआरडीओ के सतीश रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। Next one question, yes dear student, next one question आपकी स्क्रीन पर लाता हूं। आया डियर, कहता है राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस? तो कहता है इसको 9 नवंबर में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 9 नवंबर में इसको मनाया जाता है। एक्चुअली में क्या है ये राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस क्या है, जरा ध्यान से आप लोग इस बात को समझ लीजिए। ये गरीब और कमजोर वर्ग के लोग थे, उनको विधिक सहायता प्रदान करने के लिए, विधिक जानकारी प्रदान करने के लिए इसका गठन किया गया था। इसको जो स्थापना हुई थी, राष्ट्रीय विधिक कानूनी सेवा प्राधिकरण की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ सतासी में। लेकिन इसको क्या कर दिया गया, कानूनी रूप कर दे दिया गया या लागू करा गया नौ नवंबर उन्नीस सौ पिचानवे में।
9 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे में इसको क्या कर दिया गया? लागू कर दिया गया। ठीक है, तो ये क्या करता है, जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, जो गरीब तबके के लोग हैं, उनमें कानूनी जागरूकता फैलाने का काम करता है। सम, उनको जो कमजोर हैं उनको मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करता है। सभी लोगों को न्याय सुरक्षित हो सके इसके लिए ये काम करता है। नेक्स्ट वन, अगला सवाल कहता है ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? ट्रैक एशिया कप, तो सबसे पहली बात तो ये कि भैया ट्रैक एशिया कप है किससे संबंधित? ट्रक से नहीं है। ट्रैक एशिया कप किससे संबंधित है, ये कौन कौन से खेल से संबंधित है? सबसे पहली बात तो यही है कि आयोजित कहाँ होगा वो बाद की बात है। सबसे पहले तो ट्रैक एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ या होगा, हुआ कहाँ होगा बताएगा कोई बच्चा? ये होगा केरल में। कहाँ होगा? केरल में। दूसरी बात, केरल में होगा। दूसरी बात, ये किससे संबंधित है, किस खेल से संबंधित है? तो साइकिलिंग से है। किससे है? साइकिलिंग, बाईसाइकिलिंग, साइकिल राइडिंग से संबंधित है। Next one, track Asia cup Kerala में होगा और ये साइकिलिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री राहत कोष की स्थापना किस प्रधानमंत्री द्वारा की गई थी? प्रधानमंत्री राहत कोष की स्थापना किस प्रधानमंत्री द्वारा की गई थी? तो जवाहरलाल नेहरू, राइट आंसर। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई थी। आप अगर बच्चे आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो कमेंट जरूर करें। कमेंट करने से उत्साह थोड़ा सा वर्धन होता है, उत्साह में वृद्धि होती है और मैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के इतिहास में हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए? ध्यान से समझना, यहाँ हैट्रिक से मतलब, हैट्रिक से मतलब क्रिकेट विकेट लेने वाली हैट्रिक से नहीं है, विकेट लेने वाली हैट्रिक से मतलब नहीं है यहाँ। यहाँ हैट्रिक से मीनिंग जो है वो ये है कि किसने तीन लगातार वर्ल्ड कप खेल दिए, किसने तीन लगातार वर्ल्ड कप खेल दिए और जिनमें अर्धशतक भी बनाए, तीनों में तीन तीन अर्धशतक भी बनाए, तो उसका नाम है विराट कोहली। उसका नाम कौन है? विराट कोहली। ऐसा खिलाड़ी है जिसने तीनों के तीनों, आ, तीन वर्ल्ड कप खेले टी ट्वेंटी और तीनों में फिफ्टी फिफ्टी, तीन तीन फिफ्टी फिफ्टी भी लगाई। क्लियर? तो इस सवाल का आंसर क्या आता है? विराट कोहली। नेक्स्ट वन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लक-, लाडली लक्ष्मी योजना टू पॉइंट, अब शिवराज सिंह चौहान सब लोगों को पता है मामा के नाम से प्रसिद्ध है, और किस राज्य में है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है? मध्य प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है? दो तीन नाम है, दो तो मेरे ही आ रहे हैं याद। एक तो है सोया प्रदेश, एक तो है सोया प्रदेश, एक नाम तो क्या बच्चों? सोया प्रदेश। दूसरा नाम है टाइगर स्टेट, कौन सा? टाइगर स्टेट के नाम से भी मध्य प्रदेश को ही जाना जाता है। भारत के सबसे अधिक वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। भारत के सबसे अधिक वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। क्लियर होगी बच्चे बात? नेक्स्ट, अगला सवाल। यस डियर, हाल ही में अडानी न्यू इंडस्ट्री लिमिटेड द्वारा किस राज्य में देश की सबसे बड़ी पवन टरबाइन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, पवन टरबाइन, पवन टरबाइन मतलब पवन से बिजली बनाने की हवा से, हवा से बिजली बनाने का प्रयोग शुरू किया है, ये किस राज्य में किया है, ऐसा वो हमसे पूछ रहा है। तो किस राज्य में इसको स्थापित किया है, तो ये आपसे आपसे क्वेश्चन कर रहा है। तो इसको स्थापित किया भैया गुजरात में। कहाँ किया है? गुजरात में। ये तो आप जानते ही। अब सवाल ये आता है कि बताइए भारत पवन ऊर्जा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पवन ऊर्जा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पवन ऊर्जा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? कोई स्टूडेंट अगर बता सके पवन ऊर्जा को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो पवन ऊर्जा को जाना जाता है अक्षय ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा के नाम से। याद रखना, जितनी भी प्रकृति द्वारा ऊर्जा प्रदान की जाएगी उन सबको अक्षय ऊर्जा के नाम से ही जाना जाएगा। यानी कि आप जो है सोलर से बिजली बना रहे हैं तो अक्षय ऊर्जा है। आप जो है ज्वार भाटे से ऊर्जा बना रहे हैं जिसमें आपकी अपनी फोर्स नहीं लग रही है, उसको भी अक्षय ऊर्जा के नाम से जाना जाता है। क्लियर होगी बात बेटे? लेकिन आप कोयले से बना रहे हैं तो वो अक्षय ऊर्जा के अंतर्गत नहीं आते। जिससे जो समाप्त न होने वाली चीज हो उससे जब ऊर्जा आप बनाए जा रहे हैं तो उसको बोलेंगे आप अक्षय ऊर्जा। ठीक, इसको नवीकरणीय ऊर्जा के नाम से भी जानेंगे। किसके नाम से भी जानेंगे? नवीकरणीय ऊर्जा। अच्छा, एक सवाल और मेरे याद आ गया, पवन का वेग मापने के लिए, पवन का वेग मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? Any one student? Yes, anemometer. क्या? एनीमोमीटर। एनीमोमीटर, उसको एनीमोमीटर के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर? अब सवाल यह चल रहा था कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक अक्षय ऊर्जा उत्पादित होती है? पवन ऊर्जा, सॉरी, अक्षय ऊर्जा और है केस, लेकिन अभी मैं बात करूं पवन ऊर्जा सबसे ज्यादा किस राज्य में उत्पादित होती है, तो यहां सवाल का आंसर आता है तमिलनाडु। कौन सा? तमिलनाडु। तमिलनाडु में सबसे अधिक अक्षय ऊर्जा उत्पादित होती है। किसमें? कौन से राज्य में? तमिलनाडु में। सवाल आता है भारत विश्व के किस देश में सबसे अधिक पवन ऊर्जा उत्पादित होती है, तो उसका नाम है चीन। चीन में सबसे अधिक पवन ऊर्जा का उत्पादन होता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। यस डियर स्टूडेंट, कहता है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक किस मंत्रालय के अधीन आता है? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक किस मंत्रालय के अधीन आता है? क्या है ये एक्चुअली में, क्या है ये?
वित्तीय साक्षरता को बढ़ाने के लिए भारत में सबसे पहली बात ध्यान देना, पहला तैरता हुआ, पहला तैरता हुआ बैंक स्थापित किया है जो पानी पर तैरता हुआ वित्तीय साक्षरता फैलाएगा। इसके वित्तीय साक्षरता शिविर का आयोजन इसी के अंतर्गत किया गया है। तो पूछ रहा है कि बताइए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक किस मंत्रालय के अधीन आता है? तो ये संचार मंत्रालय के अधीन आता है। किसके? संचार मंत्रालय के अधीन आता है। तो मैं भी समझ गए होंगे आप लोग। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। यस डियर स्टूडेंट, बच्चा आप लोगों को इन क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में वन लाइनर बना के लिखना है, क्योंकि जब आप एग्जाम देने जाएंगे आपके साथ ये वीडियो नहीं होंगी ना। मैं कहता किसी की वीडियो भी देखना उस टाइम, आज टाइम है आपके पास, पर डे आपको पढ़ा रहा हूँ, इनको आप लिख लीजिए अपनी कॉपी में वन लाइनर बना के, और एक तो लिखते लिखते ही याद हो जाएंगे, और जिस दिन आप एग्जाम देने जाओगे ना उस दिन आप इनको क्या कर सकोगे, एक, एक पाँच छः घंटे के अंदर अंदर सारी current affair को क्या कर लोगे, रिवाइज। Current affair के साथ साथ static gk भी आप रिवाइज कर लोगे, ठीक है नहीं। और लिखना और उसको फिर पढ़ना वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है इन वीडियोज को देखना। कई सारे लोग कहते हैं विजुअल, विजुअल तो है, लेकिन विजुअल से मतलब ये नहीं होता कि आप विजुअल में ही रहो, आप उसको रीडिंग भी करो और राइटिंग भी करो, ठीक है। इन्वेस्ट कर्नाटक ग्लोब 2022 ग्लोबल इन्वेस्टर मीट का उद्घाटन किसने किया? देखो एक्चुअली में क्या इन्वेस्टर, अब उत्तर प्रदेश में भी इन्वेस्टर मीट होने वाली है, तीन चार बार इन्वेस्टर मीट हो चुकी है। इन्वेस्टर मीट्स का मतलब होता है कई लाख कई करोड़ रुपए खर्च होते हैं इसके ऊपर, कई सारे बड़े बड़े उद्योगपतियों को इसमें बुलाया जाता है और उनसे कहा जाता है कि अपने राज्य में, हमारे राज्य में क्या करो, आप इन्वेस्टमेंट करिए, ठीक, डेवलपमेंट करने के लिए इन्वेस्टमेंट करिए। तो इसको इन्वेस्टर मीट बोलते हैं। तो कहता है कर्नाटक में हुई, इसका उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया। तो दैट्स, इसमें कोई विशेष मेरे को बात दिखाई दे नहीं रही। अगला सवाल, भारतीय निर्वाचन आयोग के आयुक्तों का कार्यकाल कितना होता है? कहता है भारतीय निर्वाचन आयोग के आयुक्तों का कार्यकाल कितने हुआ? सबसे पहले तो आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए निर्वाचन आयोग किसके विषय में पता होना चाहिए, निर्वाचन आयोग के विषय में पता होना चाहिए। भैया निर्वाचन जो आयोग था उसका गठन कब हुआ? आप कमेंट करके मेरे को बताएंगे वीडियो में कि निर्वाचन आयोग किस भाग में है, हमारे संविधान के किस भाग में है और किस आर्टिकल में निर्वाचन आयोग है, ठीक है। बाकी जानकारी मैं आपको देता हूं। इसका गठन 25 जनवरी 1950 में हुआ। इसका गठन कब हुआ? 25 जनवरी 1950 में हुआ। ये एक सदस्यीय था, प्रारंभ में एक सदस्यीय आयोग था।
कितने सदस्यीय आयोग था भाई लोगों? एक सदस्यीय आयोग था प्रारंभ में, ठीक। और जो पहले अध्यक्ष थे उनका नाम था सुकुमार सेन। कौन था? सुकुमार सेन उनका नाम था। उनका नाम क्या होता था? सुकुमार सेन होता था, ठीक है। अब ये उन्नीस सौ तिरानवे तक, कब तक? उन्नीस सौ तिरानवे तक एक सदस्य ही रहा, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में इसको कितने सदस्य बना दिया गया? तीन सदस्यीय बना दिया गया। यानी कि अब कितने सदस्य आयोग हैं? तीन सदस्य आयोग हैं। एक अध्यक्ष होता है, एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और उसके साथ दो अन्य आयुक्त होते हैं। वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त का नाम राजीव कुमार है। कौन है? राजीव कुमार है। वर्तमान में चुनाव आयुक्त का नाम क्या है? राजीव कुमार। तो आपका होमवर्क क्या बताया मैंने, किस आर्टिकल में आएगा और कौन से भाग में है, ये कमेंट करके आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, और आज का अंतिम प्रश्न, हाल ही में कौन स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता ने अपने घर से पहली बार बैलेट पेपर पर से मतदान किया है? सवाल, पहली बार गया ये व्यक्ति वोट करने के लिए बैलेट पेपर पे, तो कौन व्यक्ति था, इसका नाम हमसे पूछा गया, तो इसका नाम था श्याम शरण नेगी। कौन था इसका नाम? श्याम शरण नेगी। डियर स्टूडेंट, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर जरूर करें। अगर आपको लग रहा है कुछ कमियां हैं तो कमेंट करके बताएंगे, मैं उन पे और अच्छा कोशिश करूंगा। संसाधनों की आवश्यकता नहीं होती जब आप लोगों के अंदर एक जिद होती है, जीतने की जीत होती है, उसमें संसाधनों की कोई ज़रूरत नहीं होती। हमारे पास संसाधन कम है, लेकिन फिर भी कंटेंट हम लोग अच्छा आप लोगों को देंगे। आप सब बच्चे आ, ऐसे ही प्यार बनाए रखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद, थैंक यू।